अस्सलामुअलैकुम, welcome to cook with Noor. आज हम बना रहे हैं chana masala, जिससे कि हम chana chaat भी बनाएंगे। ये chana masala आप जो है आलू का पराठा, मेथी या फिर गोभी का पराठा, मूली का पराठा या फिर इवन पूरी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और फिर chana chaat तो ऐसे ही खा सकते हैं। तो चलिए हम बनाते हैं। सबसे पहले एक बैटर रेडी करेंगे। यहाँ मैंने इमली का पानी लिया हुआ है, आप पल्प भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर बेसन ले, ये जो मैंने केचप लिया हुआ है, अगर आप चाहें तो यहाँ पर टमाटर ले सकते हैं, लेकिन फिर आप आधी चम्मच चीनी भी इसमें ज़रूर शामिल कर दीजिए, क्योंकि इसमें खट्टा मिठा टेस्ट अच्छा लगता है। फिर जब ये बैटर रेडी हो जाए तो हम यहाँ मैंने तेल गरम किया हुआ है, यहाँ पर हरी मिर्च, करी पत्ता और ज़ीरा डाला हुआ है। आप चाहे तो राई भी डाल सकते हैं, समहाउ मैं भी डाल देती हूँ। जब ये ज़ीरा फटने लगे और उसकी खुशबू आने लगे तो फिर हमने बैटर डाल के उसको एक से दो मिनट के लिए पका लेना है कि बेसन का कच्चापन निकल जाए। ये जब हमने अच्छे से पका लिया उसको, फिर हम इसमें बॉइल्ड चने ऐड करेंगे, जो कि मैंने हल्का सा नमक डाल के बॉईल कर लिया हुआ है। ये 200 ग्राम चना हुआ चना है बॉईल किया हुआ, और इसमें मैंने दो आलू ऐड किए हुए। आप आपके हिसाब से रेशो कर सकते हैं, कम ज़्यादा जो भी चाहे। उसको भी एक से दो मिनट के लिए पका लें और फिर हम उसको पानी डाल के फिर आगे का प्रोसेस करेंगे। जब पानी डालेंगे तो अच्छे से मिक्स कर दीजिए और फिर तेज़ आंच पर उसको पकाना है। तो जब बॉईल आ जाए तो फिर हम उसको 10 मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। ये देखिए, ये यहाँ पर अभी बॉईल आना शुरू हो गया है। तो बस हम इस स्टेज पे इसको ढकेंगे और फिर मीडियम लो हाई पे जो है, मीडियम लो हीट पे हम उसको जो है वो 10 मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए गाढ़ा हो गया और ये बेसिकली हमें इसको गाढ़ा ही करना है और बेसन डाला हुआ है तो ऑब्वियसली ये गाढ़ा होगा भी। ये यहाँ पे मैंने धनिया डाला हुआ है, आपको अगर और स्पाइसी पसंद है तो फिर आप इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। बस फिर उसको हम दो मिनट के लिए और दम पे रख देंगे कि इसके अंदर जो है धनिया का फ्लेवर आ जाए। फिर हम इसको डिश आउट करेंगे। तो इस स्टेज पे आप जो है उसको पराठे या पूरी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही मज़े का लगता है। और फिर लेकिन मुझे क्योंकि इसकी चाट भी बनानी है तो फिर मैं इसको एज ए chana masala नहीं, एज ए चाट सर्व कर रही हूँ। तो ये देखिए, ये यहाँ पर क्योंकि चाट बनानी है तो मैंने इसमें मीठी दही ली हुई है और क्वांटिटी मैंने इसीलिए नहीं लिखी है कि हर एक की अपनी पसंद होती है, तो जो भी आप डालना चाहे एज ए चाट डाल सकते हैं। मीठी चटनी डालिए इमली के, और फिर उसके बाद हरी चटनी भी डाली हुई है और धनिया, और मैंने उसके बाद हरी मिर्च डाली हुई है। आप सेव डाल दीजिए, पापड़ी डाल दीजिए, आप इट्स अप टू यू। फिर उसके बाद चाट मसाला भी चाहे तो डाल दीजिए और उसको गर्म गर्म सर्व कीजिए। बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही लाजवाब बनती है। और ये एज ए चाट भी बहुत ही अच्छी लगती है और एज और उसके बाद chana masala भी जो है पराठों के या पूरी के साथ बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो मेरे इस डिश को ट्राई कीजिए, मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए। कोई और फरमाइश हो तो बताइए। देखने के लिए शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।